Hello students, welcome to sci fi study. Students, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग samikaran hal karna सीखने वाले हैं। अगर आप वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेते हैं तो samikaran hal karne से रिलेटेड आपको कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इसलिए स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। प्रश्न नंबर एक है टू ब्रैकेट में यक्स माइनस वन बराबर दस माइनस टू यक्स। तो अब यहाँ पे देखिए इसको कैसे हल करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अगर ब्रैकेट है तो ब्रैकेट को ओपन करते हैं। अब ब्रैकेट को ओपन कैसे करेंगे, ब्रैकेट को यहाँ पे कैसे खोलेंगे, ब्रैकेट के बाहर जो संख्या है उसका यहाँ पे गुणा कर देंगे। तो टू का गुणा यक्स में करेंगे तो यह हो जाएगा टू यक्स, फिर माइनस है तो माइनस लगाएंगे, दो का गुणा एक में करेंगे तो दो होगा, बराबर है तो बराबर, और इधर कोई ब्रैकेट नहीं है तो इधर वैसे ही उतार देंगे, यहाँ पे दस और माइनस टू यक्स। ठीक है, अब जहां जहां यक्स है उसको एक साथ करेंगे। तो देखिए इधर भी यक्स है, इधर भी यक्स है, तो अब इसका पक्षांतर कर लेंगे। यहाँ पे टू यक्स है, अब इसका पक्षांतर करेंगे तो जब इधर यह माइनस में है दूसरे साइड बराबर के इस साइड आएगा तो उसका चिन्ह बदल जाता है। अगर माइनस में है तो प्लस हो जाएगा, अगर प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा। तो टू यक्स को इधर लेकर आएंगे तो उधर माइनस में है, इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, बराबर। यहाँ पे देखिए दस और यहाँ पे माइनस टू है, माइनस टू को जब उधर लेकर जाएंगे तो माइनस टू इधर माइनस में दूसरे साइड जाएगा तो वह प्लस में हो जाएगा। ठीक है, बराबर की अगर कोई भी संख्या इधर या उधर होती है तो उसके चिन्ह में परिवर्तन हो जाता है। अगर प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, अगर माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए पक्षांतर हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, टू यक्स और टू यक्स दोनों प्लस में है तो जुड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा फोर यक्स हो जाएगा। दस और दो क्या हो जाएगा बारह। अब हमें यक्स का मान चाहिए। samikaran hal karne में यक्स या वाई समीकरण में जो भी है उसका मान हमें निकालना होता है। तो यक्स के मान के लिए यह क्या हो जाएगा बारह, और यह जो चार गुणे में है जब दूसरे साइड जाएगा तो वह भागे में हो जाएगा, यानी चार तिहाई बारह, तीन, यानी यक्स का मान जो आया स्टूडेंट्स वह क्या आ गया तीन, और यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर दो है, सेवन ब्रैकेट के अंदर three minus two x bracket close plus three bracket के अंदर five minus four x bracket close बराबर पैंतालीस। तो अब यहाँ पे देखिए इसको कैसे हल करेंगे। यहाँ पे भी वही चीज, यहाँ पे सबसे पहले ब्रैकेट को ओपन करेंगे। अब ब्रैकेट को खोलने के लिए क्या करेंगे कि यहाँ पे कोष्टक के बाहर जो संख्या है उसका गुणा करेंगे। तो सात का तीन में गुणा हो जाएगा तो सात तिरी के इक्कीस, माइनस है तो माइनस, सात का दो में गुणा होगा तो सात दूनी चौदह यक्स, फिर प्लस है तो प्लस, तीन का पांच में गुणा तो तीन पचे पंद्रह, फिर माइनस है तो माइनस तीन चौके बारह यक्स बराबर पैंतालीस। ठीक है, यहाँ पे क्या कर लिया गया, यहाँ पे ब्रैकेट जो था उसको ओपन कर लिया गया। अब ब्रैकेट जब ओपन हो गया तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो संख्याएं यक्स की हैं उनको एक साथ और जो बिना यक्स की हैं उनको एक साथ रखेंगे। तो <clears throat> यहाँ पे यक्स में कौन कौन सा है, माइनस चौदह है, माइनस बारह है, तो उसको एक साथ रखेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस चौदह यक्स और माइनस बारह यक्स। ठीक है, यह बराबर के इधर ही हैं और अभी भी इधर ही रखी जा रही हैं, तो इनके चिन्ह में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन जो संख्याएं अगर बराबर के दूसरे साइड जाएंगी तो उनका चिन्ह बदल जाएगा, यानी यह क्या हो जाएगा, पैंतालीस। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इक्कीस और पंद्रह इन दोनों को इधर पक्षांतर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इधर इक्कीस देखिए प्लस में है तो इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, और पंद्रह भी प्लस में है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। ठीक है, अब माइनस चौदह और माइनस बारह दोनों माइनस में है तो दोनों ऐड होंगे, चिन्ह आपका माइनस में ही रहेगा। ठीक है, तो चौदह और बारह इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, यहां से आपका ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, छब्बीस यक्स बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैंतालीस माइनस, या दोनों माइनस में है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, तो यह दोनों ऐड होंगे तो क्या हो जाएगा, पांच एक छह और दो एक तीन। ठीक है, अब यहां से माइनस कर लेंगे तो माइनस करेंगे देखिए क्या हो जाएगा, पैंतालीस में से छत्तीस जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, नौ हो जाएगा। ठीक है, पैंतालीस में से छत्तीस जाएगा तो क्या हो जाएगा, नौ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, छब्बीस यक्स। ठीक है, उम्मीद करते हैं कितनी बात आप अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब यहां से यक्स का मान निकालना है तो यक्स के मान के लिए क्या करेंगे, जो छब्बीस है वह बटे में चला जाएगा, तो छब्बीस बटे में जाएगा, देखिए यहाँ पे नौ और यहाँ पे माइनस भी है तो माइनस भी लगा लेंगे। देखिए माइनस अगर यहाँ पे छब्बीस बटे में जा रहा है तो यहाँ पे माइनस लगाकर छब्बीस लिख देंगे, या माइनस चाहे अंश में लगाएं या हर में लगाएं, बात एक ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे यक्स बराबर क्या हो गया, नौ बटे में छब्बीस, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस नौ और बटे में छब्बीस। यह आपका यक्स का मान हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि यह दोनों प्रश्न आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। हमें इस प्रश्न में यक्स का मान ही ज्ञात करना था, यक्स का मान आ गया तो यही आपका आंसर हो गया। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर तीन है, यक्स प्लस टू ब्रैकेट में x minus two bracket close plus three x बराबर थर्टी फाइव। तो अब देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। यहाँ पे भी पहले ब्रैकेट है तो ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यक्स प्लस यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो का गुणा यक्स में होगा तो यह हो जाएगा टू यक्स माइनस दो का गुणा दो में तो दो दूनी चार, ठीक है, प्लस थ्री यक्स है तो यहाँ पे थ्री यक्स बराबर थर्टी फाइव, ठीक है, यहाँ पे पैंतीस। अब जहां जहां यक्स है उसको एक साथ रखेंगे तो यहाँ पे यक्स है तो यक्स, फिर यहाँ पे टू यक्स है और यहाँ पे थ्री यक्स है, इन सभी को एक साथ रखेंगे और जो बिना यक्स वाला है उसको पक्षांतर कर देंगे दूसरे साइड। तो यहाँ पे पैंतीस, यहाँ पे फोर माइनस में है, देखिए जहां पे लिखा हुआ है उसके लेफ्ट साइड का सिंबल देखेंगे तो यहाँ पे फोर माइनस में है, दूसरे साइड जाएगा जब बराबर के तो यह प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब यहां से देखिए तीन दो पांच और एक छह, तो यह हो जाएगा छह यक्स बराबर पैंतीस और चार ऐड हो जाएगा तो उनतालीस, ठीक है। हमें यक्स का मान चाहिए तो यक्स का मान चाहिए तो यक्स के मान के लिए छह यहाँ पे यक्स के साथ गुणा में है, जब दूसरे साइड जाएगा तो वह भाग में यानी बटे में चला जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका उनतालीस और बटे में छह, ठीक है। अब यहाँ पे यह थ्री से दोनों कटने वाले हैं तो तीन दूनी छह और यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन एक कम तीन, तीन तिरी के नौ, यानी ऊपर तेरह आ गया और नीचे दो आ गया, यानी यक्स का मान क्या आया स्टूडेंट्स तेरह और बटे में दो, ठीक है, यक्स बराबर तेरह बटे में दो और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि इन तीनों प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। स्टूडेंट्स अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें ताकि samikaran hal karne से रिलेटेड उन्हें कोई प्रॉब्लम न हो। धन्यवाद स्टूडेंट्स। जय हिंद, जय भारत।